आप सभी का एक बार फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग bacteria को अच्छे तरीक़ा से समझेंगे, तो बिना देरी करे चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए bacteria एक्चुअली होता क्या है। bacteria आपने माइक्रोब्स के बारे में तो पढ़ा ही होगा। माइक्रोब्स देखिए, अब माइक्रोब्स के बारे में समझते हैं हम लोग। माइक्रोब्स आखिर होते क्या हैं। माइक्रोब्स आपके, एक मिनट, वैसे आप लोगों ने माइक्रोब्स के बारे में पढ़ा होगा। माइक्रोब्स क्या होते हैं आपके, वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो नेक्ड आई से बिल्कुल भी देखे नहीं जा सकते हैं। वैसे ही आपके माइक्रोब्स का एक टाइप होता है that is bacteria. ये आपके बहुत ही छोटा साइज़ का होता है, which is very small in size. वो आपका क्या होता है, लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है that can only seen by the special equipment. उसे स्पेशल इक्विपमेंट के थ्रू ही देखा जा सकता है। That is आपका क्या होता है, आपका माइक्रोस्कोप, राइट। और नेक्स्ट कह रहा है bacteria exist in a large number in a air, water, soil, plants and bodies of the people and animal. एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, जो बैक्टीरियाज होते हैं, बैक्टीरियाज आपके इवन एवरीवेयर पाए जाते हैं। आपके चाहे वो सॉइल हो या वाटर हो या फिर आपके एयर हो, bacteria को देखेंगे तो आपके कहीं भी पाए जाएंगे। और आगे है bacteria काउज डिजीज़। bacteria क्या करते हैं, डिजीज़ को काउज करते हैं, पर कुछ bacteria ऐसे होते हैं जो bacteria हमारे अच्छे दोस्त होते हैं और हमारे इनेमी होते हैं, जो आपके डिजीज़ को काउज करते हैं। बैक्टीरियाज के दो टाइप दो टाइप होते हैं, जो आपके bacteria कुछ आपके हेल्प करते हैं आपके बॉडी इक्विपमेंट में, और आ, कुछ bacteria आपको आ, जो बीमार कर देते हैं, ठीक है। देखिए और आगे नेक्स्ट पॉइंट हमारा कह रहा है, एक मिनट, और चलिए आगे हम लोग bacteria के बारे में और ज़्यादा कुछ जानते हैं। Bacteria are the tiny tiny single celled, एक मिनट, क्या कह रहा है, bacteria are the tiny single cell living organism. ये क्या होते हैं, सिंगल सेल लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं। They are millions of different types of bacterias, many can be found in and our body and beneficial to you. कुछ हमने जैसे आपको बताया कि कुछ bacteria क्या होते हैं, आपके बॉडीज़ के लिए बेनिफिशियल होते हैं। This bacteria make up your microbiome which keeps your body healthy, जो क्या करता है आपके बॉडीज़ को हेल्दी रखने में मदद करता है। Other bacteria can make you sick, और कुछ ऐसे bacteria होते हैं जो आपको नुकसान कर सकते हैं, जैसे health care providers can treat many bacteria infections with the antibodies.